मद्दप्रदेश के चतरपुर में SDO की बगेर अनुमती के ही सागोन के एक बड़े ब्रक्ष को धराशाई कर दिया गया PWD कारेले में लगे एक सागोन के ब्रक्ष को बिभाग के SDO कमलेश मिश्रा द्वारा बगएर अनुमती के धराशाई किये जाने का मामला सामने आया है बताये गया है कि कारेले में लगे सागोन के एक ब्रक्ष को बगेर सक्षम अधिकारी के अनुमती के ही काट दिया गया इस समन्द में जब विभाग के करमचारियों से सवाल पूछा गया तो भी कोई सटीक जवाब नहीं दे सके उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि ब्रक्ष से कारेले का भवन छतिगरस्त हो रहा था जिसके चलते पी डबलूडी बिभाग के एसडियो कमलेश मिश्रा के मौखिक आदेश पर इसे काट दिया गया वो लिखने है कि किसी भी सागोन के ब्रक्ष कॉ काटने से पहले बन विभाग के डिय आफो से अनुमती लेना आवश्यक होती है लेकिन उक तंपेड को काटने से पहले ना तो अनुम्मत ही ली गई और नहीं बनविभाग को सूचित किया गया अब इस घटना पर कई सवाल उठ रहे हैं उन्हें मों के कहा था कि हमायते नुक्सान है लिख के दिया है नहीं मों के कहा था भाइचा सहाब अजान का रिए इसकी मिसरा जी को बताया था पुलिज उस माकान से म्था दूर ढया है निकता दियुक्त कहां है दराई में तो नहीं दिख रहे हैं अरे यार भाई सभाइचा आप घर के ओज़मकार आपकर सब्सक्राइब तो हैं तो करकाद मिश्रा esimerkा का तेस्वी साथ के में बोलो उनकी आधिस हैं कितने पर काटे की किसलिए का ज जी तो मद्दूर आदनी हम तो उसमें जानते नहीं हम दो निकाल आदनी हम ऐसा हम कटवा रही हरी भड़ी पेड़ काट रहा है उसे का परिशानी थी क्या मतलब है कौनी चीज बताओ जितने आप हमें तो जुवार रही है और नहीं का लगा नुक्सान है मजवीगा समय करने पड़ा थे